हेलो एवरीवन, आप सभी का eduarmy में स्वागत है। दोस्तों मैं आप सभी के लिए लेके आ गया हूँ MP BOARD कक्षा दसवीं का महत्वपूर्ण क्वेश्चन पेपर और ये रिवीजन क्लासेस है। तो अगर इस वीडियो को अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है और कल से आपका एग्जाम होने वाला है। तो अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए। मैं आपको सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताने वाला हूं जो आपके एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जाने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन है कि अनुवांशिक का जनक किसे कहा जाता है? अनुवांशिक का जनक किसे जाता है? तो इसका सीधा सा मैं आपको सीधे आंसर बताने वाला, तो इसका आंसर हो जाएगा मेडल। कौन हो जाएगा? मेडल को कहते हैं। अब दूसरा जो हमारा क्वेश्चन है कि एक गुणसूत्र में संरचनाएं पाई जाती हैं, एक गुणसूत्र में कितने संरचनाएं पाई जाती हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण, तो ये पाई जाती हैं सिक्स, यानी कि बी नंबर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आनुवंशिकी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। आनुवंशिकी का अध्ययन किसका किया जाता है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तो ये किया जाता है माता पिता के संतान में लक्षणों की वंशगति का। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है MP BOARD 2009 में पूछा गया, तो इस बार पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि मेडल ने अपने प्रयोग किस पौधे पर किए थे? तो बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन, ये किया था मटर के पौधे पे। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आपके लिए और महत्वपूर्ण होने वाला है। देखिए सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन का आपका सीरीज कराया जा रहा है, तो इस चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो हमारा क्वेश्चन है कि मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो ये कितने पाए जाते हैं? तो ये हो जाएगा आपका आंसर तेईस जोड़ी, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है कि पुरुषों का गुणसूत्र लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायित्व है। तो आपको बताना है कौन है, एक्स वाई, एक्स वाई और एक्स। तो आपका जो आंसर हो जाएगा सीधे सीधे यहाँ से सी हो जाएगा, यानी कि एक्स वाई होता है। जो पुरुष में गुणसूत्र होता है वो एक्स वाई होता है। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कि जीवधारियों में पीढ़ी दर पीढ़ी विभिन्न लक्षणों में संरचना को क्या कहते हैं? तो ये जो आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है इसका हो जाएगा अनुवांशिकी। जो आपका गुण आपके पिता में या आप, आपके दादाजी में था वो अगर आप में आता है तो इसको कहते हैं अनुवांशिकी। अब चलिए जो आपका अगला क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आपके लिए महत्वपूर्ण है कि मेडल ने एक प्रयोग में लंबे मटर के पौधों को जिनमें बैंगनी पुष्प थे का संकरण बौने पौधों जिनके सफेद पुष्प थे कराया। इसकी संतानित के पौधों के पुष्प में बैंगनी रंग के थे, परंतु इनमें से लगभग आधे बौने थे। इसको कहा जा सकता है कि लंबे जनक पौधों की अनुवंशिकता रचना निम्न थी। तो क्या थी? बहुत ही महत्वपूर्ण, तो ये हो जाएगा आपका सी, यानी कि टी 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 डब्ल्यू। तो अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अब जो है हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है जो आपके लिए एकदम महत्वपूर्ण होने वाला है। अब जो क्वेश्चन आपका है कि गुणसूत्र संतानित उत्पादित में डैश होता है, तो ये होता है क्या होता है? विविधताएं, विविधताएं होती हैं। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कि डीएनए का पूरा नाम क्या होता है? तो डीएनए का डीएनए का पूरा नाम क्या होता है? तो ये होता है डाई न्यूक्लो एसिड, ठीक है। अब चलिए देखते हैं आरएनए का पूरा नाम क्या होता है। यहाँ से आपको दो चीजें समझ में आई, तो डी डीऑक्सी डीऑक्सी कार्बोनाइलिक अम्ल होता है। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो हमारा है कि अगला जो हमारा क्वेश्चन है, पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षणों को ले जाने वाला वाहक डैश कहलाता है। क्या कहलाता है? जो आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये कारक कहलाता है, कारक, इसको क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। अब अगला जो है कि हीमोफीलिया डैश रोग है, तो हीमोफीलिया क्या है? एक अनुवांशिक रोग है। अब अगला जो हमारा क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है कि दो विपरीत लक्षणों के साथ लेकर कराए गए संकरण को डैश क्रॉस कहते हैं। तो क्या कहते हैं? द्विसंकरण कहते हैं, द्विसंकरण करते हैं। प्राणी अपने भ्रूणीय परिवर्तन में पूर्वजों की डैश अवस्थाओं को दोहराता है, तो किसका दोहराता है? जो है भ्रूणीय अवस्थाओं को दोहराता है। अगला जो क्वेश्चन है कि प्रत्येक जीव जातियों में मृत्यु दर डैश होती है, अधिक होती है। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है वो, वो भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। चलिए अब देखते हैं लघु उत्तरीय क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन जो आपके बार बार पूछे गए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये देख सकते हैं ये जो क्वेश्चन है आपके बार बार पूछे गए कि यूकोटोरिक गुणसूत्र का नामांकित चित्र बनाए तथा दो एवं दो कार्यों लिखिए। अगला जो है यहाँ से देखिए पूरा चित्र देख सकते हैं। और ये देखिए ये जो आपका क्वेश्चन है ये 2010 में, 2012 में, 2014 में, 2017 में पूछा गया था। इस बार भी पूछे जाने की पूरी संभावना है। अब चलिए देखते हैं कि क्या होता है। सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं के केंद्र में स्थित लंबी पतली धागे के समान संरचना जिनके आनुवंशिक पदार्थों की कोशिका द्रव्य में स्वतंत्र रूप से न रहकर केंद्र में कुछ विशेष रचनाओं के रूप में व्यवस्थित गुणसूत्र कहलाता है। देखिए ये इसकी फोटो ऐसे ही आपको दिखता है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण। अगर इस क्वेश्चन को आप करते हैं तो आपके चार नंबर सीधे सीधे पक्के हो जाएंगे। देखिए अब परिभाषा और जीन, जीन को वहन करने वाली व्यक्तित्व जीवद्रव्य इकाई जो नियमित रूप से उत्तरोत्तर कोशिकाओं के विभाजन द्वारा गुणन करती है तथा उसमें व्यक्तित्व आकृतिक एवं कार्य को बनाए रखती है, गुणसूत्र कहलाता है। अब चलिए देखते हैं कार्य क्या होता है। दो, दो गुणसूत्र के दो कार्य बताना था। आनुवंशिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और गुणसूत्र के प्राकृतिक से संतानित बनते हैं जो कोशिकाओं में पहुंचकर नए जीवन का निर्माण करते हैं। अब देखिए ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि द्विसंकरण क्रॉस का एक उदाहरण दीजिए, जैसा कि मैंने आपसे इससे पहले क्वेश्चन में आपको बताया था। देखिए गोला और गोल और पीले बीज वाले पौधों का खुरदीदार और हरे बीज पौधे वालों का संकरण कराने पर प्रथम पीढ़ी में गोला एक पीले बीज वाले पौधे की तरह निर्माण होता है, जैसा कि यहाँ पे आपको शो किया जा रहा है। अब देखिए ये भी आपका जो मेडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधों को क्यों चुना, कोई पांच कारण बताइए। यहाँ पे कारण देखिए ये जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार पूछा गया तो ये आपके लिए तो रामबाण साबित होने वाला। तो अगर कल अपने वाले एग्जाम में आग लगाना चाहते हैं तो इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधों का चयन निम्न कारणों से किया। पहला, मटर का पौधा आसानी से सर्वत्र उगाया जा सकता है। मटर का पौधा वार्षिक तथा अल्पकालिक जीवन चक्र वाला होता है। अल्पकालिक का मतलब होता है कि बहुत छोटा जीवन होता है उसका। मटर के पुष्प द्विलिंगी होते तथा पौधे मुख्यतः स्वपरागित होते हैं। अगला जो उसका उदाहरण था कि मटर के पौधे में अनेक विरोधी गुण पाए जाते हैं। मटर में कृत्रिम रूप से परागण द्वारा आसानी से संकरण कराया जा सकता है। अब जो है कि जीन के तीन प्रमुख कार्य लिखिए। जीन, जीन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो जीन के द्वारा आरएनए का निर्माण होता है, जैसे तीन कारण है, यह पहला हो गया। दूसरा है कि यह कोशिका में प्रोटीन के निर्माण में सहायक होता है, गैमेट्स बनाते हैं तथा समय यह गुणसूत्रों को से पृथक होकर नई संतान में प्रवेश करता है। यह उत्तरत्रित होकर नए गुण उत्पन्न करते हैं, सूचना प्रेषक में सहायक होता है। अगला जो क्वेश्चन आपके लिए और भी महत्वपूर्ण कि मेंडल को अपने प्रयोग में सफलता मिलने के चार कारण लिखिए। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये बार बार पूछे जाने वाले सारे क्वेश्चन हैं जो कि मैं आपको पढ़ा बताने बता रहा हूँ। तो अगर MP BOARD में साइंस में आप अच्छा से अच्छा नंबर लाना चाहते हैं तो इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए। तो देखिए यहाँ पे पूरा इसका गुण दिया गया। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से एक पूछा जाए कि जीनोटाइप या फिनोटाइप में कोई तीन अंतर लिखिए, जैसा कि अंत, जैसा कि आपको अंतर यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये इसके अंतर होते हैं। यहाँ पे ये जीन संगठनों का को व्यक्त करता है, यह जीवों के आकार रंग को, को व्यक्त करता है। इसका लक्षण एक समान होता है, इसमें किसी प्रकार के कारक प्रभावित नहीं करते हैं। इसमें जीनिक संगठन अलग-अलग होते हैं। इसका पूर्वज गुणों के आधार पर किया जा सकता है, इसके ऊपरी इसकी परिवर्तन करता है। अब ये आपके बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम के लिए सीधे सीधे पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। ओके, तो अगर इस चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करते हैं। मैंने बहुत सारे सीरीज चलाए हुआ, तो अगर आप पिछला सीरीज देखना चाहते हैं तो चैनल पे जाएं और पूरे सीरीज आप देख सकते हैं जिसमें मैंने सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके कराए हुए हैं। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।